नमस्कार, आदाब NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे देश में जो किसानों का आंदोलन चल रहा है और एक्चुअली पिछले तीन चार साल से लगातार किसान आंदोलित हैं देश भर में, और इसी मुद्दे पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है ऑल इंडिया किसान सभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Ashok Dhawale जी। अशोक जी, हमारे NewsClick में आपका बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
तो पहला सवाल तो यही कि अभी जो महाराष्ट्र महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और पंजाब के किसानों ने स्ट्राइक की है, उसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? और प्लस इसके जवाब में जो BJP के कुछ नेताओं ने जिस तरीके के बयान दिए हैं, किसानों की परेशानियों को समझने की बजाय वो इसको मजाक बना रहे हैं इसका, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल, आज सही माने में अगर आपने देखा तो पिछले दो तीन साल में लगातार Kisan Andolan बढ़ रहे हैं पूरे देश में, अलग-अलग सवालों के ऊपर और अलग-अलग राज्यों में। लेकिन बुनियादी सवाल जो है वो तीन चार ही है। एक तो है किसानों को कर्जा माफ़ी मिलना चाहिए और वो एक लूट वापसी के हैसियत से मिलना चाहिए। इतने सालों में लूट किया सरकार ने और बाकी सभी ने। दूसरा जो मांग है वो है स्वामीनाथन कमीशन को लागू करना और डेढ़ गुना दाम लागत खर्चा का देना, ये दूसरा सवाल। तीसरा जो है ज़मीन का अधिकार, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है, चाहे वो आदिवासियों का हो, फॉरेस्ट राइट्स एक्ट का हो और दूसरे किस्म के ज़मीनों का हो। चौथा है कि जो फोर्स्ड लैंड एक्विजिशन आज हो रहा है, भूमि संपादन ले रहे हैं, इसके ऊपर भी बहुत बड़ा सवाल आज चल रहा है। और साथ में और एक सवाल जो है, ये अभी ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पूरी तरह से वो बोगस है, जिसकी वजह से आज 97 परसेंट उसका प्रीमियम इंश्योरेंस कंपनीज ले रही है, तीन प्रतिशत सिर्फ किसानों को मिल रहा है। और, और एक आखिरी सवाल जो है इंक्रीज पेंशन, यानी गरीब किसान और खेत मजदूरों को पेंशन आ, मिलना चाहिए। इन सवालों के ऊपर लगातार चल रहा है। और अभी जो सरकार का रवैया जो है और अभी जो राधा मोहन सिंह ने जो स्टेटमेंट किया कि ये सब, ये तो दिस is shame shameful, दूसरा और कोई उसके लिए शब्द नहीं है। महाराष्ट्र में भी इसी प्रकार से कुछ BJP के नेताओं ने इसी कहा है। इसका मतलब ये है कि इनके एक्चुअली ग्राउंड रियलिटी से इनका संबंध पूरी तरह से टूट गया है। अगर ऐसे यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर बोलता है कि ये सिर्फ फ़ोटो अपॉर्चुनिटी और ये अपने इसके लिए कर रहे हैं, तो इसका मतलब एक तो उनका कांटेक्ट कुछ टूट गया और दूसरा पूरी तरह से इनसेंसिटिविटी है किसानों की हालात के बारे में, इतनी इनसेंसिटिविटी इनके अंदर, यानी ये सही में बहुत ही आश्चर्यजनक है। और जब पिछले 25 साल के नवउदारवादी नीतियों के चलते तीन, साढ़े तीन लाख किसानों ने आत्महत्या की है। Modi सरकार के चार साल के अंदर उसमें 40 प्रतिशत बढ़ोतरी हुई आत्महत्याओं में। और ऐसे सूरत में ये जो डिमांड्स को एड्रेस करने के बजाय इस प्रकार के जो बहुत ही यानी एब्सोल्युटली वेरी बैड स्टेटमेंट्स, इनका निषेध ही होना चाहिए पूरी तरह से, उसमें कोई दो राय नहीं है।
कैसे रहे हैं Modi सरकार के चार साल किसानों के लिए, देश के किसानों के लिए, जबकि वो इस तरह के भाषण, इस तरीके के दावे कर चुके हैं कि 2022 तक वो किसानों की आय डबल कर देंगे। लेकिन इन्हीं चार सालों में हमने बहुत बड़े Kisan आंदोलन देखे हैं देश में, जो एक जगह से शुरू होकर एक्चुअली पूरे देश में फैले।
आ, मैं आपको बहुत ही स्पष्टता के साथ कहूँ कि आज़ादी के सत्तर साल के अंदर ये Modi सरकार के जो चार साल रहे भाजपा की सरकार के, ये सबसे बड़ा Kisan विरोधी सरकार आज तक का रहा और सबसे बड़ा जिसको हम क्रोनी कैपिटलिज्म कहते हैं, उनके पक्ष का सरकार अभी तक इस प्रकार का कभी आया नहीं देश में। आप देखेंगे चार साल की शुरुआत इन्होंने कैसे की, देखिए इन्होंने वो लैंड एक्विजिशन ऑर्डिनेंस पहले लाया, अगर वो और फिर बिल भी लाया, लोकसभा में पास भी हुआ क्योंकि BJP की मेजॉरिटी थी। वो अगर अगर कानून होता तो पूरी तरह से किसानों की बर्बादी होती और हज़ारों नहीं लाखों करोड़ एकड़ की ज़मीन आज किसान पूरा उसको उड़ा देते वहाँ से और कॉरपोरेट्स को देने का ये इनका पूरा षड्यंत्र था। इसको Kisan सभा ने बाकी सभी संगठनों को इकट्ठा लाकर भूमि अधिकार आंदोलन नाम का एक बहुत बड़ा मंच खड़ा किया। पूरे देश भर में उसका विरोध हुआ, एक तरफ ऑन द ग्राउंड और दूसरी तरफ राज्यसभा में आ, हमारे लेफ्ट ने उसके अंदर अगवानी की, बाकी सभी विरोधी पार्टियों को इकट्ठा किया और उन्होंने कहा कि राज्यसभा में तो उनकी मेजॉरिटी नहीं थी तो इसलिए राज्यसभा में ये बिल्कुल पास नहीं होगा इसके मुताबिक। इसलिए फिर Modi सरकार को पहली बार वो ऑर्डिनेंस वापस लेना पड़ा, तीन बार उसको जारी करने के बाद। ये मुझे लगता है कि भारत के किसानों की पहली बहुत बड़ी जीत हुई, ये पहला। लेकिन उससे मालूम पड़ा उनका रवैया क्या है। लेकिन उसके बाद में उन्होंने क्या किया, उसके बाद में उन्होंने राज्य सरकारों को कहा हम जब तक राज्यसभा में मेजॉरिटी नहीं होती तब तक अभी ये यहाँ तो नहीं होगा, तो हम यहाँ दिल्ली में नहीं कर पा रहे, वो आप राज्यों में करें। और BJP सरकारों ने उसी प्रकार के बिल्स वहाँ राज्यों के अंदर लाना शुरू किया। दूसरी बात देखिए, उन्होंने पहले ही बोला था 2014 में, और Modi साहब ने तो 440 सभाएं ली थी पूरे देश भर में, और हर सभा में उन्होंने क्या बताया, मेरे पास ये भी है, उनके टेप्स भी है। उन्होंने कहा था कि हम अगर सत्ता में आए तो हम स्वामीनाथन कमीशन के रिकमेंडेशन को लागू करेंगे, जिसके अंदर ये कहा था, मुख्य जो रिकमेंडेशन था कि लागत खर्चे के डेढ़ गुना मूल्य हम किसानों को एमएसपी के रूप में देंगे।
चार साल हुए, चार साल में इन्होंने कुछ भी इसके बारे में नहीं किया और इसके लिए एक्चुअली ये Agrarian crisis और ज़्यादा बढ़ते गया। तीसरी बात, कर्जा माफ़ी के बारे में केंद्र सरकार ने आप देखिए चार साल में एक लफ्ज़ भी नहीं निकाला है। कर्जा माफ़ी बहुत ज़रूरी है आज आम किसानों के लिए, क्योंकि इतने सालों में पूरी तरह से उनकी जो लूट हुई है, मार्केट में लूट हुई है, सब जगह सरकार ने भी एमएसपी न जाहिर करते हुए ये सब चीज़ हुआ है। और एक तरफ किसानों को कर्जा माफ़ी नहीं देना, दूसरी तरफ नीरव Modi, विजय मल्ल्या, ये ऐसे लोग पूरे भारत के बैंकों को डुबाते हैं हजारों करोड़ रुपए से और इंग्लैंड चले जाते हैं और ख़ुद को जो छप्पन इंच छाती का प्रधानमंत्री जो कहलाता है खुद को, वो उनके पास हिम्मत नहीं है उनको वापस लाने के लिए। इतना ही नहीं, लेकिन आज आप देखिए कॉरपोरेट हाउसेस के ढाई लाख करोड़ रुपए एक्चुअली इन्होंने राइट ऑफ किए, ऑफिशियली राइट ऑफ किए। अभी एन पी एज यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स कितने हैं अभी क्या ये बड़े कॉरपोरेट्स के साथ, मुट्ठी भर कॉरपोरेट्स है, अभी उनका ब्याज के साथ होता है साढ़े ग्यारह लाख करोड़ रुपए। अब इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बाद में देखिए, गेहूं के ऊपर इन्होंने ज़ीरो परसेंट इम्पोर्ट ड्यूटी किया, जो आज तक कभी नहीं था। अब एक बार तो आपने ज़ीरो परसेंट किया, इसका मतलब कि आज भारत का गेहूं का किसान मर गया जाएगा, क्योंकि वो गेहूं सस्ते में इंपोर्ट होगा, यहाँ के दाम गिरेंगे। और दूसरी तरफ जैसे आपने कहा 2022 में हम उनको उसको दुगुना कर देंगे, ये सब बकवास है क्लियरली, कुछ इसमें से होने वाला नहीं है। एक्चुअली किसानों की आमदनी घट रही है, इसीलिए आत्महत्या हो रही है, और जो आत्महत्या नहीं कर रहा है उसको अपनी ज़मीन बेचनी पड़ती है। और इसलिए आप देखेंगे पिछले कुछ सालों में भूमिहीन किसानों की भी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ी है हमारे देश में, करोड़ों से बढ़ी है, क्योंकि दूसरा कोई चारा नहीं है ना, ज़मीन बेच डालो, कर्जे में से कुछ ना कुछ राहत पाओ, और एक बार ज़मीन आपकी चली गई तो ख़त्म हुआ। अब आप देखेंगे आखिरी का पॉइंट, अभी देखेंगे कि अलग-अलग किस्म के जो लैंड एक्विजिशन के प्रोजेक्ट्स हैं, दो दिन पहले हमने महाराष्ट्र के पालघर में ये जो मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन है उसके खिलाफ का बड़ा कन्वेंशन हमने लिया और सभी पार्टियों को हमने ऐलान किया कि आपको अगर इस बुलेट ट्रेन को विरोध है तो आप हमारे मंच पे आइए। तो मैं आपको कहता हूँ, अभी दो दिन पहले पालघर में हुआ, उसके अंदर सभी पार्टियाँ आई BJP को छोड़कर, कांग्रेस के लीडर आए, एनसीपी के लीडर आए, शिवसेना के लीडर आए, एमएनएस के लीडर आए, शेतकरी कामगार पक्ष के आए, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के तो है ही थे ही वो।
और सभी ने बोला कि ये बुलेट ट्रेन और मुंबई वडोदरा एक्सप्रेसवे, इसको हरगिज़ हम पूरी तरह से नहीं होने देंगे, क्योंकि इससे ज़मीन जाएगी किसानों की और साथ में उसका फ़ायदा भी तो कुछ नहीं होने वाला है। कुल मिलाकर इस सरकार ने जो श्रमिक जनता है, मेहनत कश जनता है, उनको बर्बाद करने का पूरा रवैया उन्होंने अपनाया है।
जब किसानों की बात होती है और ख़ासतौर से सरकारी योजनाओं के संदर्भ में, तो जो किसान की जो परिभाषा है वो बहुत सीमित है। बहुत सारी ऐसी फसलें भी हैं जिनका एमएसपी तय ही नहीं किया जाता और भूमिहीन किसानों की बात नहीं होती, जो पट्टे पे काम अ, अ, खेती करते हैं उनकी बात नहीं होती। तो Kisan Andolan किस तरीके से इन सबको एक साथ लेने की कोशिश कर?
बिल्कुल सही है आपने जो कहा। आ, ये हमारा हमेशा का अखिल भारतीय Kisan सभा का रुख रहा कि किसान का मतलब यानी सभी किसान, और उसमें से ख़ास तौर पर हमारा ज़्यादा निर्भरता किसके ऊपर है तो भूमिहीन खेतीहार मजदूर, गरीब किसान, ये है हमारा मुख्य आधार और वो होना भी चाहिए। उसके साथ में मंझले किसानों को भी साथ में लेना चाहिए। आज के नवउदारवादी नीतियों की तरह तहत आज अमीर किसान के ऊपर भी हमले हो रहे हैं, लेकिन मुख्य रूप से जो गरीब किसान और खेतीहार मजदूर, ये हमारा मुख्य आधार है और होना चाहिए और रहेगा। अब इसके बारे में आप देखेंगे खेतीहार मजदूरों के लिए आ, मनरेगा कानून हुआ, महात्मा गांधी रोज़गार हमी का। अभी उसके बारे में Modi सरकार ने इतना विरोधी रुख अपनाया है, उन्होंने उसके ऊपर जो खर्चा है वो लगभग आधा कट कर दिया। और आज हम देखते हैं कि जो सौ दिन काम मनरेगा के नीचे हर खेत मजदूर के कम से कम परिवार में एक को मिलना था सौ दिन के लिए, आज वो काम बीस दिन भी नहीं मिलता है। ये है उसकी मनरेगा की हालत। यानी खेत मजदूरों को तो पूरी तरह से तबाही में उन्होंने ढकेल दिया है। एक गरीब किसानों को जो ज़मीन का सवाल तो मैंने अभी कहा आपको, हाँ, अभी पानी और इरिगेशन का सवाल भी बहुत महम हुआ है, पावर यानी इरिगेशन का अपना इलेक्ट्रिसिटी का सवाल है। ये सब सवालों के ऊपर ये हुआ है। आदिवासी किसानों के बारे में तो ये सोचते भी नहीं है। आ, आप देखेंगे आज ही न्यूज़ आई है जो हम पहली बार बोलते थे, लेकिन अभी आज मेन स्ट्रीम मीडिया में आई है, 62 परसेंट बासठ प्रतिशत जो दावे किए थे फॉरेस्ट राइट्स एक्ट के अंदर आदिवासियों ने, वो रिजेक्ट किए हैं महाराष्ट्र सरकार ने। और दूसरी जगह में क्या हो रहा है, छत्तीसगढ़, झारखंड, ओडिशा, ये सब जगह में आज आदिवासियों की ज़मीन लेकर हड़प करके आज वो बड़े-बड़े कॉरपोरेट्स को माइनिंग और दूसरे जगह में देने के लिए उनका प्रयास चालू है। केंद्र सरकार ने अभी एक फॉरेस्ट रूल्स निकाला है और उसके अंदर उन्होंने सीधी तरह से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की फॉरेस्ट के ऊपर इस मुताबिक उन्होंने किया है। ना अभी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, इसका मतलब क्या है कि प्राइवेट लोग वो पूरा ज़मीन को हजम कर लेंगे। तो ये जो मार्जिनलाइज सेक्शंस है farmers के अंदर, खेतीहार मजदूरों के अंदर, उसको तो ये देखते भी नहीं है। लेकिन उनके भी संघर्ष आज ज़ोर शोर से अलग अलग जगह में हो रहे हैं और और ज़्यादा पैमाने पर वो बढ़ने चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है।
ऑल इंडिया Kisan सभा हमेशा से किसानों के आंदोलन की अगुवाई करते रहा है, चाहे वो राजस्थान में जो आंदोलन हुआ वो हो या जिस किसान लॉन्ग मार्च की आपने बात की वो हो। तो आगे के आपके क्या कार्यक्रम हैं Kisan आंदोलन को ही लेकर?
नंबर एक, ऑल इंडिया किसान संघर्ष समन्वय समिति, ये जिसने आपने जो जिक्र किया किसान संसद जिन्होंने आयोजित की, 190 से ज़्यादा संगठन है। अब हमने वो दो बिल तैयार किए हैं, <clears throat> कर्जा माफ़ी का और लागत खर्चे के डेढ़ गुना दाम का। ये पूरे कंसल्टेशन हो गए, राष्ट्रपति जी को सभी संघर्ष समिति के नेता मिले और आने वाले संसद के सत्र में हमारे सांसद वो बिल पेश करेंगे। सभी विरोधी पार्टियों को भी हमने बोला, वो आए, उन्होंने उसको समर्थन दिया। अब पार्लियामेंट के अंदर हम देखेंगे वो बिल को कौन समर्थन देता है, कौन नहीं देता है। ये एक बात। दूसरी बात, भूमि अधिकार आंदोलन के बारे में उसका ज़मीन का सवाल जो है वो पूरे देश भर में अलग-अलग किस्म से, जैसे मैंने अभी बुलेट ट्रेन का बताया, अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग सवाल लेकर वो भूमि अधिकार आंदोलन, जिसके अंदर भी अखिल भारतीय Kisan सभा एक महत्वपूर्ण घटक है, लेकिन दूसरे भी कई घटक है, तो वो काम कर रहे हैं। तीसरी बात जो इम्पोर्टेंट हमने अभी जो तय की है, अखिल भारतीय Kisan सभा की केंद्रीय कमेटी ने ये निर्णय लिया है कि हम ये अगले 2-3 महीने में पूरे देश भर 10 करोड़ किसानों के दस्तखत हम लेने वाले हैं। प्रधानमंत्री को जो निवेदन दिया जाएगा उसके अंदर 5-6 मुख्य सवालों के ऊपर ये दस्तखत लिए जाएंगे। एक, कर्जा माफ़ी, दूसरा लागत के डेढ़ गुना दाम, तीसरा जमीन का अधिकार, चौथा वनाधिकार कानून फॉरेस्ट राइट्स के बारे में, पांचवा ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ठीक तरह से उसको सही में कॉम्प्रिहेंसिव करे, छठवां इंक्रीज्ड पेंशन। हाँ, ये सवालों के ऊपर 10 करोड़ सिग्नेचर हम इकट्ठा करने वाले हैं। किसान और बाकी लोगों के भी, मजदूरों के भी हम करेंगे, खेतियाज मजदूर और बाकी मध्यम वर्ग के भी हम करेंगे। 9 अगस्त को हमने तय किया है कि पूरे देश भर में ये सब जो सिग्नेचर्स इकट्ठा होंगी, हर जिला कलेक्टर के सामने, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट के सामने बहुत हज़ारों की तादाद में किसान वहाँ इकट्ठा होंगे और जो अपने अपने ज़िले में इकट्ठे हुए सभी दस्तखत वो इकट्ठा करेंगे और प्राइम मिनिस्टर को देने के लिए डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को वहाँ पेश किए जाएंगे 9 अगस्त को। तो ये हज़ारों की रैलीज होगी हर एक ज़िले के अंदर। और उसके बाद में हमने ये तय किया कि 9 अगस्त को उसी दिन वो सबमिट करने के बाद पूरे देश भर में एक ज़बरदस्त जेल भरो आंदोलन किया जाएगा।
9 अगस्त को। अभी हमने 9 अगस्त क्यों चुना? 9 अगस्त चुनने का कारण यह है, 9 अगस्त का दिन आप जानते हैं, छिहत्तर साल पहले महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार को चले जाओ का इशारा दिया था, छोड़ो भारत, क्विट इंडिया का इशारा दिया था। अब 9 अगस्त 2018 को देश के लाखों किसान, ये जो मैंने कहा कि अब तक का सबसे किसान विरोधी सरकार BJP, आरएसएस, Modi का, इसको हम ये ऐलान करने वाले हैं कि अभी Modi सरकार आप क्विट इंडिया करने का वक्त आया है, भारत छोड़ देने का वक्त आया है और ये नारा पूरा गूंजेगा पूरे भारत में। और ये 9 अगस्त के लिए जेल भरो करके हम देखेंगे ना इनके जेल में कितनी जगह है, कितने लाखों किसानों को कौन से जेल में डालते हैं, ये भी हम अखिल भारतीय Kisan सभा की तरफ हम देखने वाले 9 अगस्त को। तीन बड़े संगठन जो हमारे देश के वर्गीय संगठन है, CITU मजदूरों का संगठन, अखिल भारतीय Kisan सभा जो किसानों का, और अखिल भारतीय खेत मजदूर यूनियन जो खेतीहार मजदूरों का संगठन है, ये तीनों संगठनों ने इकट्ठा आकर हमने ये तय किया 5 सितंबर को दिल्ली में एक बहुत ही ज़बरदस्त और ऐतिहासिक रैली हम यहाँ दिल्ली में 5 सितंबर को निकालेंगे और वो पहली बार होगी हमारे इतिहास में कई सालों में। उसको हमने नाम दिया है मजदूर किसान संघर्ष रैली। तो मजदूर और किसान एक साथ में आएंगे। ये जो मेहनत कश तबके हैं, मजदूर, किसान और खेत मजदूर, साथ में आकर दिल्ली में Modi सरकार को यहाँ से पूरी तरह से आप निकल जाओ, इस मुताबिक पूरे देश भर में उसका भी बहुत बड़े पैमाने पर आज चालू है कैंपेन उसका, और 5 सितंबर को ये काम होगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दो एक्शंस है, 9 अगस्त को और 5 सितंबर को। इसके अलावा आज अलग-अलग इसके अंदर आज ही हमारी Kisan सभा की सेंटर की मीटिंग है, 25 जून को हमारी पूरे ऑफिस बेरर्स की मीटिंग है। हमने उसके अंदर हम ये कॉल दिए हैं ऑलरेडी कि अलग-अलग राज्यों के अंदर जो स्थानिक सवाल किसानों के हैं, लोकल इश्यूज जो है, वो भी पूरी जोर शोर से हमने लेने चाहिए। क्योंकि Kisan Andolan कैसे बढ़ेगा जब तक हम लोकल इश्यूज नहीं लेंगे, हर जिले के, हर तहसील के, हर गांव के भी, वो अगर हम लेंगे तो ही हम आगे बढ़ेंगे और इसलिए वो भी हमारा लगातार चालू रहेगा जो लोकल संघर्षों का है। इस पूरे कार्यक्रम के चलते पूरा जनता भी आप हम देख रहे हैं कि लोग they are up in arms against the government, और इसका अंजाम 2019 के चुनाव में Modi सरकार को गिरा कर ही आज भारत की आम जनता वही आज रुकेगी, नहीं तो वो संघर्ष कंटिन्यूसली चालू रहेगा।
हमारे साथ अपने विचार बांटने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Newsclick देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।